एक जंगल में एक बंदर रहता था जो बहुत ही चालाक और बुद्धिमान था, वह हमेशा से दूसरे जानवरों को चालू बनाने में माहिर था, एक दिन वह एक अंगूर के पेड़ पर बैठा था और अंगूर खा रहा था, उसके पास एक पेड़ की डाली पर एक गीदड ही बैठा था, बंदर ने गीदड को देखा और सोचा, मैं इस गीदड को कैसे चालू करूं फिर उसने एक चालाकी से योजना बनाएं, बंदर ने अंगूर की एक गूची ली और उसे गीदड के सामने फेंका, बंदर ने गीदड से कहा, देखो यह अंगूर बहुत ही चाहोगे गीदर ने बंदर की बात मान ली और उस अंगूर को खाने लगा बंदर ने माना कि उसकी चाला की काम्याब हो गई है लेकिन बहुत जल्दी ही उसने खुद को अंगूर की गूची में फंसा पाया गीदर ने उसे पकड़ लिया और कहा तुमने मुझे धोखा दिया बंदर ने हंस्ते हुए कहा हाँ मैंने तुम्हे धोखा दिया लेकिन यह सीखने के लिए है कि किसी को भी धोखा देने की कोशिश न करो क्योंकि आप भी उसका शिकार हो सकते हैं यह कहानी हमें सिखाती है कि चालाकी से किसी को धोखा देने का प्रयास करना हमेशा खतरनाक होता है क्योंकि अक्सर हम भी खुद ही उसके शिकार बन जाते हैं